तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप यूनियन बैंक की एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं, ये वो एप्लीकेशन है Vyom करके, देख सकते हैं Vyom करके ये एप्लीकेशन है। अगर इसमें आप जब भी अपने पिन वगैरह को जनरे डालते हैं, पिन वगैरह डालते हैं, तो आपको ये यहाँ पर दिखाता है your login pin expired, kindly reset login pin. मैं आपको दिखाता हूँ इसको ओपन करके। जैसे यहाँ पर लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के लिए यहाँ पर बोलेगा कि अपना 4 डिजिट का पिन डालिए। तो यहाँ पर मैं पिन डाल कर दिखाता हूँ आपको। तो जैसे यहाँ पर पिन डालेंगे और यहाँ पर आपको दिखा देगा ऐसे, ये एरर आपको दिखाएगा your login pin expire, kindly reset login pin. अगर आपको ये एरर आ रहा है, आप पिन डालते हैं जब भी, तो आपको क्या करना है, कैसे इसको सही करना है जिससे आप अपना लॉगिन कर पाएँ इस एप्लीकेशन के अंदर, मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ आपको क्या करना है, इससे इसका सॉल्यूशन क्या है। आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो है आ, कुछ भी नहीं करना। नीचे आपको देखने को मिल रहा है फॉरगेट रीसेट लॉगिन पिन, आपको फॉरगेट रीसेट लॉगिन पिन पर क्लिक करना है। आपके सामने ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आएगी। I have debit card लिखा हुआ है सबसे ऊपर। देन उसके बाद I have internet banking, I already have a token, I have registered Aadhaar number. और यहाँ पर आपको ऐसा सब कुछ देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आई हैव इंटरनेट बैंकिंग. तो यहाँ पर मेरे पास डेबिट कार्ड है, तो डेबिट कार्ड से कैसे आप जो अपना लॉगिन पिन चेंज कर सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसको डेबिट कार्ड पर ही, अगर आपके पास है डेबिट कार्ड, तो इंटरनेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो इंटरनेट बैंकिंग को यहाँ पर सेलेक्ट करिएगा। तो यहाँ पर आपको इंटरनेट बैंकिंग की सारी जो डिटेल वो डालनी पड़ेगी। तो मेरे पास डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर डेबिट कार्ड नंबर सबसे पहले आपको डालना होगा। देन उसके बाद एक्सपायरी डेट होती है वो डालनी होगी, आपके डेबिट कार्ड पर ही एक्सपायरी डेट लिखी होती है वो डालनी होगी। देन एटीएम पिन, जो आप पैसे निकलवाने जाते हैं जिस एटीएम कार्ड से, उसका पिन आपको डालना होगा। देन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है what is the result of two plus two, इसका आंसर दो प्लस दो कितना होता है वो यहाँ पर लिखना होगा। मैं आपको एक बार सब कुछ डिटेल में डालकर फिर आपको दिखाता हूँ। सो गाइज़ मैंने सारी डिटेल डाल दी है। अब आपको क्या करना है, नीचे सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सबमिट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं आ चुका है सेट लॉगिन पिन। यहाँ से मैं अब अपना लॉगिन पिन सेट कर सकता हूँ। यहाँ पर लिखा है कि login pin is 4 digit pin, मतलब कि 4 अक्षरों का वो आपका लॉगिन पिन आपको डालना होगा। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ जो भी मैं अपना पिन डालना चाहता हूँ, तो मैं एक बार डाल देता हूँ।
सो गाइज़ आप देख सकते हैं मैंने ऊपर की साइड लॉगिन पिन डाल दिया है। फिर कंफर्म करना है, सेम लॉगिन पिन दोनों में होना चाहिए, ऊपर भी नीचे भी, दोनों में आपको सेम डालना है। और नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं login pin should not be same as your last two login pin. अब मेरे को क्या दिखा रहा है, जब मैंने दो लास्ट में पहली बार जब मैंने एप्लीकेशन यूज़ करी होगी तो उसमें सेम पिन मैंने डाल रखा होगा, तो मुझे ये दिखा दिया है कि आपने सेम पिन डाल दिया है, पहले भी ये पिन मैंने यूज़ करके रखा हुआ है। अगर आप बार बार पिन चेंज करते हैं तो दो, अगर आपने पिछली बार भी सेम पिन डाल रखा होगा वो सेम यहाँ पर नहीं डाल सकते, तो, तो आपको यहाँ पर चेंज करना होगा। मैं एक बार चेंज कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। सो फिर से पिन डाल दिया है और सबमिट पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं success login pin has been set successfully. तो मेरा पिन जो है सक्सेस हो चुका है। प्रोसीड करते हैं। प्रोसीड करने के बाद अब यहाँ पर ऊपर मेरे पास नोटिफिकेशन भी आ चुका है, देख सकते हैं कि मैं अपना लॉगिन पिन चेंज कर चुका हूँ। देन उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर लॉगिन करके आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं लॉगिन पिन डाला और मैं यहाँ पर जो है अपना लॉगिन कर चुका हूँ अपने अकाउंट में। यहाँ से मैं अपना सब कुछ चेक कर सकता हूँ। तो ऐसे ही अगर आपको एक्सपायर से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है इस एप्लीकेशन में तो ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.